नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं सूखा नारियल खाने के फाइदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो सूखा नारियल खाने से महिलाव को क्या लाब मिलते हैं दोस्तो नारियल कई तरह का होता है इसमें पानी वाला नारियल जटा नारियल और सूखा नारियल सामिल हैं सभी तरह के नारियल को स्वास्ते की दरश्टी से काफी फायदिमन माना जाता हैं नारियल स्वादिश्ट होने के साथ ही सेहत मन्द भी होता हैं यही कारण है की अध को महिलाव के लिए सूखा नारियल क्यों जरूरी हैं इसके बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तों सूखा नारियल अधिकतर घरों में पाया जाता हैं क्योंकि लोग सूजी, खीर, हलवे, आइसक्रीम और अन्ये स्वीर डिसेज में इसका इस्तमाल करते हैं साथी सूखे नार स्वीर डिसेज के स्वाद और पोस्सक तत्तों दोनों में वरद्दी करता हैं यह सभी लोगों के लिए फायदे मंद होता हैं लेकिन महिलाओं के लिए इसके फायदे काफी अधिक होते हैं यह महिलाओं में एनिमिया या खून की कमी को दूर करता हैं साथी प्रेगनेंसी म इसका सेवन करना लाबदायक माना चाता है इतना ही नहीं सूखा नारियल आपके लिए एक facial exercise के रूप में भी कारिय करता है इसे चबाने से facial exercise होती है जिससे आपके लुप में सुधार होता है दोस्तो आईए जानते हैं सूखे नारियल में पोशक तत्तु के बारे में दोस्तो आइरन, मेगनीशम, विटामिन B6, केलसियम, एंटी ओक्सिडेंट दोस्तो ड्राई या सूखा नारियल खाने से सेहत को काई तरह के लाम मिलते हैं अगर आप इसका सेवन नियमित रूप से करेंगी तो इससे आप हर्द्य रोग से बच सकती हैं साधी प्रेगनेंसी में भी इसका सेवन किया जा सकता हैं सूखा नारियल महिलाओं में होने वाले UTI की समस्य से भी निजात दिलाने में मदद करता हैं दोस्तो आईए जानते हैं महिलाओं के लिए सूखे नारियल खाने के फाइदों के बारे में नमबर एक आइरन की कमी दूर करे सूखा नारियल दोस्तो अधिकतर महिलाओं में एनिमिया या आइरन की कमी देखने को मिलती हैं महिलाओं में आइरन की कमी एक बड़ी समस्या है इससे वे साररिक कमजोरी के साथ ही कई अन्य तरे की समस्याओं से भी परेशान रहती है सूखे नारियल में काफी अच्छी मात्रा में आइरन पाया जाता है इसलिए इसे महिलाओं के लिए फाइदिमन माना गया है नारियल को डाइट में सामिल करने से आयरन या खून की कमी की समसा को काफी हद तक दूर किया जा सकता है इससे आसानी से हीमोगलोबिन बढ़ाया जा सकता है इसलिए ही परसव के बाद अक्सर महिलाओ को नारियल की मिठाईयां खिलाई जाती है यह आईरन की कमी को दूर करने का एक अच्छा उपाय है दोस्तो ड्राइ या सूखे नारियल में काफी अधिक मात्रा में एंटी ओक्सिडेंट्स बाए जाते हैं जो आपके हर्दे को स्वस्त रखने में मदद करते हैं वैसे तो एंटी ओक्सिडेंट्स आपके संपूर्ण स्वास्ते के लिए जरूरी होते हैं लेकिन हर्दे रोगों से बचने के लिए यह एक जरूरी पोसक ततु होता है नारियल में फिनोलिक कमपाउंड होते हैं जो एंटी ओक्सिडेंट्स हैं ये compound sales के oxidative damage को रोकते हैं नारियल heart attack के खत्रे को भी कम करता है दर असल नारियल धम्नियों में पलाक बनने से रोकता है जिससे heart blockage को भी रोका जा सकता है नमबर 3, गठिया रोग में लाबकारी दोस्तो महिलाएं अक्सर ही गठिया या arthritis से परेशान रहती हैं गठिया एक बेहद पीड़ा दायक समस्या हैं इस समस्या से बचने के लिए आपको अपनी diet में सुखे नारियल को जरूर सामिल करना चाहिए इसमें थोड़ी मात्रा में केलसम भी पाया जाता हैं जो हड़्डियों को मजबूत बनाता हैं साथ ही इसमें मुझूद अन्य पोसक ततू आपके संपून सरीर को मजबूत बनाते हैं दोस्तो सुखे नारियल को प्रेगनिसी पीरियड में भी आसानी से खाया जा सकता हैं इससे महिलाओं की रोग परती रोदक चमता मजबूत बनती हैं साथ ही हैं आपके ब्रून के लिए भी फायदे मद होता हैं नारियल में फेटी एसिड होता हैं जो सिसु के विकास और वरद्दी में मदद करता हैं इसलिए प्रेगनिसी के दोरान आपको सुखे नारियल का सेवन किसी न किसी रोप में जरूर करना चाहिए नमबर पांच फेशियल एकसरसाइज में फायदे मद दोस्तों महिलाएं अपने चेहरे को अच्छा सेप देने के लिए भी सुखे नारियल का सेवन कर सकती हैं दर असल सुखे नारियल को काफी बार चबाना पड़ता हैं जिससे फेशियल एकसरसाइज हो जाती हैं ऐसे में अगर नियामित रूप से इस तरह से फेशियल एकसरसाइज की जाए तो स्वास्ते के साथ ही आपके लुक में भी सुधार होने लगेगा नमबर चें इम्मुनिटी बढ़ाए सूखा नारियल दोस्तो सूखा नारियल पोसक ततों से बरपूर होता हैं इसमें विटामिन्स, केलसियम, मेगनीज, प्रोटीन और आयरन काफी अच्छी मात्रा में पाया जाता हैं ऐसे में इसका सेवन करने से इम्मुनिटी यानी रोग परती रोधक चमता को बढ़ाया जा सकता हैं सूखा नारियल आपकी इम्मुनिटी बढ़ा कर बीमारियों से लड़ने में आपकी मदद करता हैं नमबर साथ इस्तनों के दूद में वरद्दी करे दोस्तों इस्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए सूखे नारियल का सेवन करना बेहद फादिमन माना जाता हैं क्योंकि इसके सेवन से इस्तनों में दूद का उत्पादन बढ़ता हैं साथी सीसु को भी जरूरी पोसक तत्तु मिलते हैं परसव के बाद अगर नियामित रूप से नारियल खाया जाए तो बच्चे के विकास में मदद मिलती हैं इससे बच्चे के लिए पोस्टिक दूद का उत्पादन होता हैं दर असल नारियल में लोरीक एसिड होता हैं जो ब्रेस्ट मिल को बढ़ाने का एक घरेलू उपाए हैं दोस्तो महिलाव को अक्सर ही यूरीन इंफेक्चन की समस्य से जूजना पड़ता हैं नारियल का सेवन करने से यूरीन इंफेक्चन या मोत्र संकर्मन से बचा जा सकता हैं दर असल नारियल यूरीन इंफेक्चन पैदा करने वाले बैक्टीरिया को रोकता हैं नारियल खाने से यूटी आई जैसे गंभीर संकर्मन से भी रोका जा सकता हैं योनी को सुवस्त रखने के लिए भी आप नारियल का सेवन कर सकती हैं नारियल पानी भी यूरीन इंफेक्शन से बचाओ करता हैं दोस्तो आप भी अपनी डाइट में सूखे नारियल को सामिल कर सकती हैं ये आपके स्वास्ते ताउचा और सिसू के लिए फायदे मन्द होता हैं इसके सेवन से आपको कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता हैं इसे आसानी से खाया जा सकता हैं आप इसे अपनी डाइट में किसी भी रूप में सामिल कर सकती हैं आप चाय तो इसे डिसेज में डाल कर ले सकती हैं चाय तो इसकी बरफी या मिठाईयां खा सकती हैं चाय तो इसे सूखा भी खाया जा सकता हैं दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें